वहाँ बेक किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था एक देल वहाँ किसान अपने खेतों की तरफ जा रहा था तब ही उसे एक गड़े में से आवाज आती है अरे ये कैसी आवाज है? लगता है कोई कुट्टे का बच्चा है जो मुसीबत में है, मुझे इसे बचाना होगा नहीं तो ये मर जाएगा फिर वहाँ गड़े में जाग कर देखता है तो उसे वहाँ एक छोट आसा कुट्टे का बच्चा दिखाई देता है वहाँ उसे देखकर दंक रह जाता है उसका रंग नीला होता है ये तो कुई कुट्टे का बच्चा लगता है लेकिन ये तो नीले रंका है मैंने तो इससे पहले कभी भी नीले रंका कुट्टा नहीं देखा घब ले चलता हूँ सुमन तो इसे देखकर बहुत खुश हो जाएगी फिर वा किसान उस बच्चे को निकालता है और अपने साथ लेकर घर की उड़ चल देता है अरे सुमन जल्दी बाहर आओ देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ तब ही उसकी पत्नी बाहर आती है और कुट्टे के बच्चे को किसान के हाथ में देखकर चौंक जाती है हाई कितना प्यारा है ये तो नीले रंगशा है अजी आपको कहां से मिला क्या मैं इसे अपने साथ रख सकती हूँ मुझे बच्चपन से एक कुट्टे के बच्चे को पालने का बहुत शौक था हाँ हाँ क्यों नहीं मैं ऐसे तुमारे लिए ही तो लाया हूँ लेकिन ये आपको मिला कहां से मैं खेत की तरफ जा रहा था सभी अचानक गठे से इसके रूने की आवास आई नहीं जाक कर देखा तो मुझे ये उसमें पड़ा हुआ मिला ये जरूर भूखा होगा तुम इसे कुछ खाने को दे दो इतना बोल कर किसान वहां से चला जाता है फिर सुमन उसकी खोब देख भाल बगती है वर दिन भर उसके साथ खेलता कूटता है सुमन को उसे पारकट बहुत खुश थी वह कुटता पुरे गाउं में आकरशन का केंज था वह जब भी गाउं में खूमने निकल था सारे गाउं वालों की नजर उसी पर टिक जाती थी क्योंकि किसी ने भी नीले रंग का कुटता पहले अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा था अरे हरिया देख तो ये उसी किसान का पिल्ला है तुझे कभी नीले रंग का कुटता देखा है क्या नहीं भाई मैंने तो पहली बार ऐसा कुटता देखा है लेकिन ये इस किसान को मिला कहां से? इतना अजोखा कुट्टा खरीदने की हैसियत दो इस किसान की है नहीं अरे भाई इससे तो ये किसी गड़े में पड़ा हुआ मिला था मुझे तो लगता है ज़रूर ही ये कोई जादूई कुट्टा है ये क्या लगता है बाचार में इसकी क्या कीमत होगी? भाई ये तो नायाब चीज है ये तो अनमोल होगा इसके हमें मो मांगे पैसे मिलेंगे भाई अर नायाब चीज पर तो सिर्फ हमारा ही अधिकार है तेर किस बात की? आज रात को ही इसे किसान के घर से चुरा लेंगे रात होने पर किसान और उसकी पत्नी घर में सूरे होते हैं तभी ललन और हरिया किसान के घर में घुश जाते हैं और निलू को बहलाने फुसलाने लगते हैं ले ले बैठा, बिस्कुट खा ले, ले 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 ले, आजा आजा वह जट से उसे पोरे में कैद कर लेते हैं और वहां से नो दो ग्यारों हो जाते हैं और भाग कर अपनी घर आ जाते हैं हरिया भाई, एक काम तो पूरा हो गया बस अब इसे शहर जाकर किसी को बेचना बाकी है शुब काम में देरी किस बात जी हम कल सुबा होता ही इसे शहर जाकर किसी को बेच आएंगे अगर देश किता पर पे दोनों नीलू को बोरे में डालते हैं और उसे बेचने के लिए निकल पड़ते हैं राप्ते में उन्हें एक सेट मिलता है उसे उस बोरे में से अजीब अजीब से आवाजे आती है अरे भाई रुको रुको इस बोरे में क्या भंकर ले जा रहे हो भाई ये एक जादू कुत्ता है ऐसा कुत्ता पूरी दुनिया में केवल एक ही है ऐसा कैसे हो सकता है बाई, जरा मुझे भी तो दिखाओ वसे नीलू को देखकर चौंग जाता है तुम है इसके लिए सौस होने की मुझराय देनी होंगी ठीक है, मुझे मन्जूर है लो, ये लो तुमारी सौमुत्रा है, आज से ये कुट्ता मीरा हुआ वहीं दूसरी तरफ नीलू को घर में ना पाकर सुमन और किसान परिशान हो जाते है सुमन का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है नीलू तुम कहां चले गए, तुमारे बिना में कैसे जिऊँगी वापस आ जाओ ना नीलू, अजी मेरे नीलू को कहीं से भी ढून कर लाईए जब दिक मोई वापस नहीं आएगा, मैं खाना नहीं खाऊंगी ठीक है ठीक है, तुम रोना बंद करो, मैं उसे ढून कर लाता हूँ फिर किसान गाओ में लोगों से नीलू के बारे में पूछता है अरे भाई, मैंने तुमारे कुट्टे को देखा था, वो लल्लन और हरिया तुमारे घर से बोरे में किसी को भर कर ले जा रहे थे वो अवश्य ही तुम्हारा कुट्टा होगा फिर किसान भागता हुआ लल्लन के घर जाता है लल्लन, मुझे पता चल गया है, तुम ही ने मेरे नीलू को चुराया है उसे अभी के अभी वापस लोटा दो, नहीं तो मुख्या से कहकर तुमें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाऊंगा अरे हरिया भाई, इसे कैसे पता चल गया मुझे लगता है किसी ने हमें उसे तुराते हुए देख लिया होगा मुझे अभी के अभी मेरा कुट्टा वापस करो, नहीं तो अच्छा नहीं होगा भाई, तुम्हारे कुट्टे कोटो, हमने सो मुद्राओं में बेच दिया अग तुम चाहो, तो सारी मुद्राय रख लो, और हमें छोड़ दो नहीं, मुझे मेरा कुट्टा है चाहिए, तुम्हारे पास कल सुबह तक का वक्त है कैसे भी करके उस व्यापारी को ढूंडो, और मुझे मेरा कुट्टा वापस ला कर दो नहीं तो जेल जाने के लिए तयार हो जाओ इतना बूल कर किसान वहां से चला जाता है अरे मर गए रे, अब क्या करें? ये तो ठानेदार की धमकी दे कर गया है ललन भाई, मुझे जेल नहीं जाना, कुछ करो ना है रे, अब क्या होगा? चलो उस सेट को ढूटते हैं उसे, उसके सारे पैसे लोटा कर, उस कुट्टे को वापस ले लेंगे वे दोनों सेट की तलाश में निकल पड़ते हैं लेकिन बहुर देर तक ढूटने पर भी, उन्हें वह सेट नहीं मिलता ललन भाई, यहां तो सेट का कोई नामों निशान ही नहीं है न जाने अब तक कहा निकल गया होगा? अब क्या करें? हमरे पास कल सुबह तक का ही वक्त है अरे अरिया, वो देख, यह तो बिलकुल किसान के कुट्टे जैसा ही लग रहा है तुम्हारी आखों में मोतिया मिंद हो गया है क्या? बेवकूफ, किसान का कुट्टा नीले रंग का था और यह तो भूरे रंग का है क्या तुम्हें नीले और भूरे रंग में भर्क दिखाई नहीं देता अरे तो क्या हुआ अगर हम इसे नीले रंग से रंग दे तो उसके बाद ये हो बहू नीलू जैसा ही दिखेगा बाद तो तुम सही कहते हो भाई चलो कर देर किस बात की अभी इसे फकड़ते हैं फिर वे दोने उस कुट्टे को पकड़कर अपने घर ले जाते हैं और नीले रंग का पानी घोल कर उसे उसमें डुबर डुबो कर उसका रंग की नीला करते देते हैं अरे भाई हरिया यह तो बिल्कुल नीलू कैसा ही दिख रहा है फिर अगले दिन यह उस कुट्टे को अपने साथ लेकर किसान की घर जाते हैं अरे भाई मोहन देखो हम तुम्हारे लिए क्या लाए है जल्दी आओ तुम्हारा नीलू वापस आ गया है जल्दी आओ किसान और सुमन की खुशी का ठिकाना नहीरा लल्लन और हरिया तुमने गुनाह तो बहुत बढ़ा किया था लेकिन वक्त रहते तुमने अपनी गल्ती को सुधार लिया इसलिए मुझे तुमसे अब कोई शिकायत नहीं है तुम दोनों जा सकते हो फिर वे दोनों वहाँ से निकल जाते हैं नीलू तुम वापस आ गए मुझे तुम्हारी कितने फिक्र हो रही थी कहां चले गए थे तुम हाँ आज की बार मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी मेरा नीलू इतने दिनों भाद घर आया है इतना गंदा भी हो गया है चलो अब हम नहाई- नहाई करेंगे फिर सुमन उसे नहलाने लगती है अले मेला नीलू नहाई-णाई करेगा इतना गंदा हो गया है पाने उसके उपर पढ़ते ही वह कुटता छट पठाने लगता है अरे क्या हुआ नीलू तुझे तुमना बहुत पसंद था आज क्या हो गया तुझे तभी इसका सारा नीला रंग उतरने लगता है अरे ये क्या इसका रंग क्यों उतर रहा है तभी पर कुटता गुसे में आकर सुमन को काट लेता है अरे मर्डी रे हाई रे अरे सुनो जी इसने तो मुझे काट खाया हाई रे अजी सुनते हो जल्दी आओ मुझे लगता है ये हमा ए लल्लन दर्वाजा खोल ए लल्लन जल्दी दर्वाजा खोल नहीं तो इसे तोड़ दूगा आज तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता अरे मर गहरे ये तो उसी किसान की आवाज है लगता है इसे हमरी तरकीब के बारे में पता चल गया अरे क्या हुआ भाई इतने गुसे में क्यों हो तुमें क्या लगता है मैं बेवकूफ हूँ तुम किसी भी आवारा कुत्ते को नीला रंग चड़ा कर हमें दे दोगे और हम मान लेंगे कि वो नीलू है भाई हमें माफ कर दो हमने उस सेट को ढोड़ने की बहुत कोशिश की लेकिन उसका कोई नामों निशान नहीं मिला भाई तुम ये सौ मुद्राएं रख लो अब इससे ज़्यादा हम तुमारे लिए और कुछ नहीं कर सकते अगर तुम चाहो तो हमें जेल भीजवा दो हम दोनों अपनी गल्ती की सजा काटने को तयार हैं किसान उदास हो जाता है और उनसे सौ मुद्राएं लिंकर वापस अपने घर आ जाता है मुझे माफ कर दो सुमा मैं तमारे नीलू को नहीं ढूंड पाया ये लोग ये सौ मुद्राएं नीलू को बेचने पर उन्हें इतने अगले दिन सुबह होने पर वे दोनों पैसों से गरीबों में भोजन बाड़ देते हैं और वापस अपने घर की ओर चल देते हैं तभी उन्हें कुछ आवाज ही सुनाई देती हैं वे दोनों चौक जाते हैं अरे ये तो मेरे नीलू की आवाज है नीलू नीलू तुम कहा हो तब है सामने से नीलू भागता हुआ उनके पास आता है नीलू तुम वापस आगे तुम कहां चले गए थे मैं तुमारे बिना कितनी उदात हो गई थी किसी ने सची कहा है दुआओं में बहुत शक्ती होती है